Hey guys, welcome back to my channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूं सुरभि, आ गई हूं फिर से आप लोगों के लिए एक और रीडिंग लेकर। रीडिंग का टॉपिक है कि नेक्स्ट मंथ आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, क्या ब्लेसिंग्स आने वाली हैं, यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहती है, एंजल्स आपको क्या गिफ्ट्स देना चाहते हैं, ये आज हम इस रीडिंग में देखेंगे। गाइस, ये पिक अ कार्ड रीडिंग नहीं है, आपने देखा होगा थंबनेल में राशियों पर आधारित है ये रीडिंग। तो आप जिस भी राशि में आते हैं, जिस ग्रुप में आते हैं, आप वही सिलेक्ट कीजिएगा। सीधा टाइम स्टैम्प पर जाएं और अपनी रीडिंग देख लें। इसके अलावा गाइज, मैं कुछ और भी आपसे कहना चाहती थी about personal tarot card reading कि अभी मैं नहीं ले रही हूँ और uh, मुझे थोड़ा और वक्त चाहिए। मैंने जिनको अपॉइंटमेंट दे रखी है पहले मैं उनकी रीडिंग कर लूँ, नहीं हो पा रहा है क्योंकि मेरे डैड की थोड़ी हेल्थ अच्छी नहीं है, उस वजह से थोड़ा लेट हो, होता जा रहा है सब कुछ। तो जब मैं वापस से रीडिंग्स करना शुरू करूँगी, यानी कि अपॉइंटमेंट्स देना शुरू करूँगी, तो मैं आपको बता दूँगी। ओके, कम्युनिटी में पोस्ट आ जाएगा या फिर मैं वीडियो में ही आपको बता दूंगी, तब आप मुझे मेल कर सकते हैं या फिर वेबसाइट से बुकिंग कर सकते हैं। दूसरा ये कि मैंने बोला था कि मेरे वीडियो पर जो लोग कमेंट करते हैं, सबसे पहले जो लोग वेट करते हैं मेरी वीडियो का, उनको मैं फ्री का रीडिंग दूंगी और वो अभी भी है, मैं दूंगी। आ, लेकिन मैं गाइस खुद देखूंगी कमेंट किसका पहला है। एक्चुअली क्या हो रहा है कि लोग मुझे मेल कर रहे हैं कि मेरा पहला कमेंट है, मेरा पहला कमेंट है। आ, कुछ लोगों का थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ या सेवेंथ होता है, लेकिन उनको लगता है कि उनका पहला कमेंट है। नेट की वजह से उनको दिखते नहीं होंगे कमेंट्स, तो उनको लगता है कि उन्होंने पहला किया, जबकि उनका होता है सेवेंथ या फिर सिक्स्थ या फिर फिफ्थ, इस तरीके से। सो, इस वजह से काफ़ी सारे मेल्स आ रहे हैं और <laughs> मैंने यही कहा था कि जिनका पहला होगा मैं उनको फ्री का रीडिंग दूंगी, ये रखा था मैंने। सो, मैं खुद चेक करूंगी गाइज, आप लोग परेशान ना हो। जिसका कमेंट पहला होगा मैं उसको खुद कमेंट में बोलूँगी कि आपका जो कमेंट है आज का पहला कमेंट है और आपको फ्री रीडिंग दी जाएगी, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। तो वो लोग मुझे मेल करें, सारे लोग नहीं। ओके, और सभी के लिए मैं Instagram पर फ्री रीडिंग्स करती हूँ, तो आप वहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर अपना फ्री रीडिंग्स ले सकते हैं। ठीक है, आप सभी के लिए सुविधा है, तो आप चाहें तो Instagram से ले सकते हैं, आप यहाँ पर वीडियो पर भी ले सकते हैं, वेबसाइट पर भी मैं बुकिंग करती हूँ फ्री रीडिंग्स की, तो आप वहाँ से भी ले सकते हो। पेड रीडिंग के लिए क्या है वो मैंने आपको बता दिया। एंड uh, इसके बाद गाइस मैं कहना चाहूँगी कि आप सभी लोग अपना ख्याल रखें, समय अच्छा नहीं चल रहा है, कृपया करके अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। बाहर जाएं तो मास्क लगा कर जाएं, सैनिटाइज़र हमेशा साथ में रखें, इसे इग्नोर ना करें और हल्के में ना लें, क्योंकि मैं अभी जब बाहर जा रही हूँ डैड को लेकर, तो देख रही हूँ कि लोग, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो काफ़ी केयरफुल हैं और मास्क लगाकर निकलते हैं, सैनिटाइज़र हमेशा साथ रखते हैं, ख्याल रखते हैं कि कहाँ बैठ रहे हैं, कहाँ उठ रहे हैं, कैसे रहना है, सावधानी कैसे रखनी है। बट वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिल्कुल भी इसको सीरियस नहीं ले रहे हैं और अगर उनको बताया जाए कि भाई आप मा-, मास्क लगाकर चलिए और अपना ख्याल रखिए, तो वो लोग इस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं कि अरे हमें कुछ नहीं होगा और ये सारी, ये कोरोना वगैरह कुछ नहीं है एंड ये बेकार की बातें हैं और हमें ज़रूरत नहीं है। गाइस, मैं बस इतना कहूँगी कि देखिए, बाद में पछताने से कुछ नहीं होता। ओके, आप पछताओगे उससे कोई वापस नहीं आ जाएगा। आप अगर सॉरी बोलते हैं तो उससे भी कुछ बदलने वाला नहीं है। सो कृपया करके अपना ख्याल रखें और अगर आपको कोई और आ, सामने से ऐसा मिलता है जो कि मास्क वगैरह नहीं लगा रहा है और नियमों का पालन नहीं कर रहा है, तो आप उनको बताइएगा। आप बार-बार कहेंगे तो लोगों को समझ आएगा। ओके, ये ना सोचे कि हम क्यों कहें, ये अगर मास्क लगाकर नहीं निकल रहे हैं तो ये खुद जाने, इनका जो होना है वो होगा। ये वाली सोच ना रखें, भाई हमारे ही सब भाई बहन हैं, समझ लो कि उनको इतनी समझ नहीं है या उनको एहसास नहीं है, तो उनको आप ये बोलें कि भाई मास्क लगाओ, सैनिटाइज़र हमेशा साथ रखो, खान पान का ध्यान रखो अगर वो नहीं रखते हैं, और ख़ुद का तो आपने रखना ही रखना है, ठीक है ना। बिल्कुल भी इसको इग्नोर ना करें। कुछ लोग मानते हैं कि कोरोना है, कुछ लोग मानते हैं कि नहीं है। जो नहीं मानते उन, उनको भी मैं यही कहूँगी कि ठीक है, अगर आपको वो नहीं मानना, आप ये मान लो कि हाँ हालात तो अभी अच्छे नहीं चल रहे ना, ठीक है, एटमॉस्फेयर तो अच्छा नहीं है ना, तो किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई प्रॉब्लम तो हो ही रही है। अभी हॉस्पिटल में जाना ही ठीक नहीं है, आपको आपको पता ही है कि क्या हालात चल रहे हैं, है ना। तो किसी भी तरीके से आपको बीमार नहीं होना है, खुद का ख्याल रखना है, तो ये कर सकते हो आप। आप मेरे सब्सक्राइबर हो, आप मुझे इतना रिस्पेक्ट करते हो, मानते हो, कहते हो कि दी हमारे लिए अच्छा सोचती हैं, दी बहुत अच्छी हैं, तो आपको भरोसा है ना मुझ पर। और आपको पता भी है, इतने महीनों में तो आपको पता भी चल गया होगा कि मैं कुछ भी ऐसा नहीं करने वाली जिससे कि आपका नुकसान हो। हमेशा ही सोचती हूँ कि आप ग्रो करें, आप हेल्दी रहें, हैप्पी रहें, तो मेरे कहने से मान जाओ। ओके, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपना ख्याल रखो और जो नियम हैं, जो आपको रूल्स बताए गए हैं उनको फॉलो करना है, नियमों का पालन करना है और दूसरों को भी बताना है, हमारी ड्यूटी है, ऐसे समझ लो, ठीक है ना। सो इतना करिएगा आप लोग। और मैंने एक टेलीग्राम ग्रुप भी बनाया है, तो आप चाहें तो वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं।
मैं ये मानती हूँ कि ये जो समय ऐसा चल रहा है इसमें आपको फिज़िकली, मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली मजबूत होने की ज़रूरत है। तो आप उस ग्रुप में ये सब कुछ कर पाएंगे, आपको फील होगा कि आप खुद को थोड़ा ज़्यादा मजबूत महसूस कर पाओगे, थोड़ा सुकून आपको मिलेगा, क्योंकि वो कोई चिट चैट ग्रुप नहीं है। वहाँ पर ऐसे ही जो ग्रुप के मेंबर्स हैं ऐसे ही हैं जो आपको किसी ना किसी तरीके से हेल्प करेंगे, आपको हर्ब्स के बारे में, योगा के बारे में, मेडिटेशन के बारे में बताएंगे। जो भी जिसको पता है, जिस भी तरीके से हेल्प कर सकता है वो करता है एक दूसरे को। और वहाँ पर टाइमिंग भी है कि सुबह छः बजे से रात नौ बजे तक सिर्फ आप बात कर सकते हैं, उसके बाद नहीं। तो काफ़ी नियम भी हैं, तो अगर आप चाहें तो वहाँ पर आ सकते हैं। वहाँ पर संडे टू संडे मैं मेडिटेशन भी रखती हूँ कलेक्टिव, उससे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है लोगों को। तो अगर आपको पसंद हो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, सो चलिए अब हम रीडिंग शुरू करते हैं। All the best. Okay guys, तो शुरू करते हैं Air Sign से। सो, सबसे पहले मैं देखूंगी कि जिनकी राशि है Libra, Gemini एंड Aquarius, यानी कि तुला, मिथुन और कुंभ राशि, उनके लिए क्या कुछ होने वाला है नेक्स्ट मंथ में, क्या ब्लेसिंग्स मिलने वाली हैं, क्या गिफ्ट्स मिलने वाले हैं, क्या चेंजेस आने वाले हैं एंड uh, क्या गाइडेंस होगा यूनिवर्स की तरफ से, वो सब कुछ uh, अभी हम देखेंगे। बाबा के मैसेजेस भी मैं देखने वाली हूँ। जो बाबा के भक्त हैं, बाबा के डिवोटी हैं, वो चाहते हैं हमेशा ही मैं बाबा के मैसेजेस लेकर आऊँ, तो मैं कोशिश करूँगी कि हर एक रीडिंग में लेकर आऊँ। अभी तो हालांकि मैंने रखे हुए ही हैं कार्ड्स, आपको दिखा देती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। Temperance, very nice. Eight of swords, okay, six of swords and यहाँ पर है the lovers, alright. Okay, so यहाँ पर है ace of swords, seven of wands and ten of pentacles and यहाँ पर है empress, bottom of the deck. इसका मतलब है सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपके जीवन में आने वाला है सुकून। ओके, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले टेम्परेंस का कार्ड है, तो मैं बता देती हूँ इसके मायने क्या है। ये जो कार्ड है बताता है कि एक तरीके से आपको हीलिंग मिलने वाली है, हीलिंग एनर्जी। तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई ऐसा बंदा आपकी लाइफ में आने वाला है जो कि आपको हील करे, आपको गाइड करे। अगर ऐसी कोई सिचुएशन है जिसमें आप स्टक हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि आपको किस तरफ जाना चाहिए किस तरफ नहीं, तो वो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करने वाला है। ये कोई भी हो सकता है, आपका फ्रेंड हो सकता है, आपका कोई रिलेटिव हो सकता है, कोई जान पहचान वाला, या फिर कोई संत, या फिर कोई गाइड, कोई हीलर, कोई भी हो सकता है।
तो या फिर हो सकता है कि आप किसी को मानने लग जाएं। जैसे अगर आप ईश्वर में नहीं मानते हैं, यूनिवर्स में नहीं मानते हैं, तो नेक्स्ट मंथ कुछ ऐसा होगा कि आपका विश्वास उनमें बढ़ जाएगा। जैसे आपको एंजल नंबर्स दिखते हैं, एंजल एंजल्स में भले आप ना मानते हो उतना, कभी आपको लगता हो कि हाँ मदर यूनिवर्स है, कभी लगता हो कि एंजल्स हैं, कभी लगता हो कि नहीं है, तो वो कहीं ना कहीं विश्वास आप में बढ़ने वाला है। कुछ भी ऐसा होगा, नो आइडिया क्या, लेकिन उससे आपका विश्वास बन जाएगा और आप जहाँ पर स्टक हैं वहाँ से निकल पाएंगे। ओके, डिसीजन ले पाएंगे। किसी तरीके का डिसीजन आपको लेना है, चाहे वो करियर को लेकर हो, चाहे आपकी आपके रिलेशनशिप को लेकर हो, या, यानी कि आपकी पर्सनल लाइफ हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ हो, कुछ भी हो, जहाँ पर भी आप स्टक होंगे वहाँ से निकल पाएंगे नेक्स्ट मंथ। तो सुकून मिलेगा, शांति मिलेगी आपको। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि हो सकता है आप अपने ट्रू लव से मिलें, अपने ट्विन फ्लेम से मिलें या फिर सोलमेट से मिलें जिनसे कि आप मिलना चाहते थे। अगर पहले से उनको जानते हैं तो मीटिंग हो सकती है। अगर आप सिंगल रहे हैं तो आपकी तो आपको ये आपका जो ट्रू लव है वो मिल सकता है, जिसको शायद आप मैनिफेस्ट कर रहे हों। यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स का जो कार्ड है ये डिवाइन इंटरवेंशन की बात करता है, कम्युनिकेशन की बात करता है, किसी प्रकार के डिसीजन की बात करता है, तो वो आप ले सकते हो, ठीक है। या मैं कहूँगी कि डिवाइन टाइमिंग आ गई है कुछ होने की, आ, कुछ भी हो सकता है। मैं फिर से कहूँगी आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर हो या फिर आपकी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर हो, किसी तरीके का डिसीजन आप लेने वाले हैं, कोई कॉल आपको आ सकती है, ये कॉल किसी पर्सन से आ सकती है या फिर आपके एंजल्स की तरफ से भी आ सकती है। <laughs> Wake up call. Okay, seven of wands and यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है, ये कार्ड्स बताते हैं कि कहीं ना कहीं से आपको अबंडेंस मिलने वाली है और ये अबंडेंस वो अबंडेंस है, ये अबंडेंस में मैं कहूँगी या फिर कहूँगी आपकी विश कोई पूरी होने वाली है, कोई ऐसी विश जिसके लिए आप दिन रात मेहनत कर रहे थे एंड फाइनली आपको आपकी मेहनत का फल मिलने वाला है। अचानक से हो सकता है कहीं से कुछ रुका हुआ पैसा आपको मिल जाए या फिर किसी से बात हो जाए जिससे कि आप बात करना चाहते थे, कोई नया बिजनेस करना चाहते थे तो किसी से हेल्प मिल सकती है, किसी जॉब के लिए आपने ट्राई किया था तो वहाँ से कॉल आ सकती है, कुछ भी हो सकता है। टेन ऑफ पेंटिकल्स यानी कि अबंडेंस, हर जगह से खुशियाँ ही खुशियाँ। और यहाँ पर बॉटम ऑफ the deck जो है वो है द एम्प्रेस। तो अब मुझे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, I think आप सभी को पता है अगर आप ये रीडिंग्स देखते रहते हैं कि एम्प्रेस का मतलब क्या है। ओके, एम्प्रेस का कार्ड अगर आ गया तो समझ जाइए कि अब आपके जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रहने वाली है। देख लेते हैं और क्या कार्ड्स आते हैं आपके लिए। अभी तो काफ़ी प्यारे प्यारे से कार्ड्स आए हैं। Let's see.
यानी कि मई का जो मंथ है काफ़ी अच्छा रहने वाला है, बट uh, मुझे यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन भी दिख रहा है। मतलब थोड़ा सा स्ट्रेस हो सकता है, बात अगर डिसीजन लेने की आए तो हमें होता ही है थोड़ा स्ट्रेस एंड uh, <clears throat> लेकिन वही है कि आप कर जाओगे, जो आपके लिए अच्छा है आप उसे ही चूज़ करोगे और एंजल्स आपका साथ देंगे, ठीक है। सो परेशान ना हो आप लोग। द डेविल, वही मैं कह रही थी कि थोड़े से परेशान हो सकते हैं, थोड़ा सा ओवर थिंक आप कर सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि आप को दो लोगों के बीच में किसी को चूज़ करना हो, एक आपका कार्मिक हो सकता है, एक, एक आपका सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकता है। एक है जिनके साथ में आपका रिश्ता है, हो सकता है आप मैरिड हो उनके साथ में और उनके साथ में जो आपका कनेक्शन है वो वैसा नहीं रहा जैसे कि पहले था, काफ़ी टॉक्सिक है, लेकिन फिर भी आपको जुड़े रहना पड़ रहा है क्योंकि आ, समाज का डर है, घर परिवार वालों का सोचना है। और एक बंदा ऐसा हो सकता है जिसको आप सच में बहुत पसंद करते हो या फिर कोई आने वाला है जो आपका ट्रू लव होगा, ठीक है। इन इनके साथ में कनेक्शन हो सकता है, आपका कार्मिक हो, उनके साथ में सोलमेट का हो, तो ये कुछ चीज़ें हो सकती हैं जिनकी वजह से थोड़े से आप परेशान हो सकते हो। लेकिन वही बात है कि यहाँ पर bottom of the deck empress है, तो फिर डरने की मतलब कोई खास चिंता करने की बात नहीं है। यहाँ पर फिर से टेम्परेंस आ गया है आपके लिए, तो कहीं ना कहीं एंजल्स की कृपा है भाई आप पर। किंग ऑफ वॉन्ड्स, यस, कोई तो आ रहा है, चाहे आप इनको पहले से जानते हो, ऐसा हो सकता है, या फिर कोई नया हो सकता है बंदा, आपका फ्रेंड भी हो सकता है, ठीक है। मैं यहाँ पर ये नहीं कहूँगी कि सभी के लिए ट्रू लव है या कुछ नहीं, लेकिन कोई तो ऐसा ज़रूर है जो आपको आपकी प्रॉब्लम्स से बाहर निकालेगा, आपको हील करेगा, आपको बताएगा कि आपके लिए सही क्या है, गलत क्या है। एंड uh, वही कहूँगी कि ये हो सकता है कि आपका कोई रिलेटिव हो, फ्रेंड हो, या फिर आप किसी में मानने लग जाएं, कोई भी हो सकता है, ठीक है। यस, और देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। किसी की तो एंट्री है, मतलब ओवरऑल एनर्जी जो है वो मैं ये कहूँगी कि किसी की तो एंट्री है जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। अभी तक जिस भी सिचुएशन में आप थे उससे बाहर निकलने वाले हो, एक सुकून भरी ज़िंदगी आपको मिलने वाली है जो शायद अभी तक नहीं मिल रही थी। एंड अगर कुछ लोगों से आप परेशान थे, कुछ ऐसे कनेक्शंस थे आपकी ज़िंदगी में, आपके साथ में, जो कहीं ना कहीं आपको टॉक्सिक लग रहे थे और आपको कहीं ना कहीं तकलीफ दे रहे थे, आपको ग्रो नहीं करने दे रहे थे, तो वो सब निकलने वाले हैं, ये समझ जाओ, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या आने वाला है आपके लिए।
वॉकिंग अवे, स्ट्रेंथ आपको मिल जाएगी actually. Women holding a coin and the thinking man, see मैंने वही कहा। एंड यहाँ पर है कम्युनिटी। सो सो ये कार्ड देखकर मुझे ऐसे लगता है कि आपको स्ट्रेंथ मिलने वाली है उन लोगों से मूव ऑन होने की जिनके साथ में आप रह तो रहे थे लेकिन रहना नहीं चाहते थे, ओके, बट आप में स्ट्रेंथ नहीं थी आ, उनको ना बोलने की या उनसे मूव ऑन होने की। कोई भी मजबूरी हो सकती है, ठीक है, बंधे हुए थे, चाहते थे मूव ऑन होना लेकिन नहीं हो पा रहे थे, या फिर शायद जिनके साथ में कनेक्शन में थे वो आपको मूव ऑन नहीं होने दे दे रहे थे, किसी तरीके की ब्लैकमेलिंग कर रहे थे या फिर इमोशनल ब्लैकमेलिंग मैं कहूँगी, या कुछ इस तरीके की बातें, you know manipulative थे कि आपको समझ ही नहीं आता था कि आपको क्या करना है क्या नहीं। तो उस सारी सिचुएशन से आप बाहर हो जाओगे। एंजल्स आपको हेल्प करेंगे, सिचुएशन ही ऐसी बनेगी कि आ, उन लोगों से आपको खुद एंजल्स ही अलग करवा देंगे, ठीक है। विमेन होल्डिंग अ कॉइन, ये जो कार्ड है ये बताता है कि कहीं ना कहीं एक स्टेबल लाइफ आपको मिल जाएगी, स्टेबिलिटी जो कि आप चाहते थे अपने जीवन में वो आपको मिल जाएगी। हो सकता है अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो कि आ, क्या होगा, कैसे सब कुछ होगा। हो, हो सकता है आ, बहुत से लोगों के लिए कि आप एक ऐसी जॉब कर रहे हो जहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट सा हो कि भाई इतने से इतने टाइम तक आप जॉब कर सकते हैं, उसके बाद नहीं, और अब आपको लग रहा हो कि आगे पता नहीं जॉब मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी और ये कोविड का टाइम भी है तो पता नहीं क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं कि आपको स्टेबिलिटी मिलने वाली है। कोई तो है जो आपको हेल्प करेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी थिंकिंग मैन का कार्ड है, कोई तो है जो आपकी हेल्प करेगा, अचानक से आपकी ज़िंदगी में आएगा, आप बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे उसका आना, एंड चीज़ें बदल जाएंगी, पूरी तरीके से बदल जाएंगी। कई लोगों के लिए तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है इन्हीं के साथ में आपका रिश्ता इतना पक्का हो जाए कि काफ़ी लंबे समय तक जाए, और ये आपके पास्ट से ही कोई हो सकते हैं, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ये न्यू हो, ठीक है ना। तो ये कुछ मुझे यहाँ पर आपके लिए दिखाई दे रहा है। और भी देख लेते हैं आपके लिए कुछ कार्ड्स। स्टॉर्म वार्निंग, कम्युनिटी फिर से आ गया है आपके लिए। सो यस, यहाँ पर है एंजाइटी, और जो कि मैंने कहा ही था कि कुछ तो है, कुछ लोग ऐसे इन्वॉल्व हैं जिनकी वजह से कहीं ना कहीं आपको घुटन सी महसूस होती होगी, और ऐसा नहीं है कि वो सभी लोग बुरे ही हैं या आपका बुरा चाहते हैं, हो सकता है आपका अच्छा भी चाहते हो, लेकिन I think आपको फ्रीडम चाहिए और वो फ्रीडम आपको नहीं मिलती है, ये एक इशू है। बट जो भी है, मैंने कहा था कि किसी तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन होगा और यहाँ पर स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड है, तो यस, कुछ है, कुछ बड़ा तूफान आएगा और उसके बाद की जो शांति होगी उसमें आपको सुकून मिलेगा, ठीक है। ये जो तूफान आएगा ये आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये नहीं आता तो चीज़ें ऐसी ही स्टक रहती, आप भी स्टक रहते और आप आगे मूव ऑन कर ही नहीं पाते। यहाँ पर एंजल्स की तरफ से अगर मैं कहूँ कि क्या मैसेज आपको मिल रहा है, तो आपको मैसेज यही मिल रहा है कि आपको मजबूती बनाकर रखनी है, विश्वास रखना है कि जो आपके साथ हो रहा है वो सही हो रहा है। हो सकता है ये जब हो ये सब कुछ तो आपको थोड़ी सी तकलीफ हो, थोड़ा सा रोना आए, बेचैन हो आप, और आपको शायद ये लगे कि जब भी आप कुछ पॉजिटिव सोचते हैं तो नेगेटिव क्यों हो जाता है। तो मैं आपसे कहूँगी कि ये जो आप पॉजिटिव सोच रहे हो वो पॉजिटिव ही हो रहा है, लेकिन नेगेटिव आपको दिख रहा है, ठीक है। थोड़े टाइम का है, निकल जाएगा, उसके बाद देखिएगा कि सन आएगा यहाँ पर। <laughs> ओके, अभी तक जो डार्कनेस थी वो पूरी तरीके से निकल जाएगी। सो यहाँ पर देखते हैं कि बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं। एंड यहाँ पर देखिए क्या है, मैंने शफल करके रखे थे ये कार्ड्स और यहाँ पर ये bottom of the deck divine timing आया है और मैंने आपको बोला भी था कि किसी तरीके की डिवाइन टाइमिंग आ चुकी है आपके लिए। सो, जो भी आपके जीवन में तकलीफ़ें थीं, परेशानियां थीं, किसी की वजह से थीं या फिर आपकी खुद की सोच ऐसी थी जिसकी वजह से आप स्टक थे, तो उस एनर्जी से आप बाहर निकल पाओगे नेक्स्ट मंथ। बहुत ही अच्छा है। You are the universe. तो यहाँ पर बाबा कह रहे हैं कि आप खुद यूनिवर्स हो, यानी कि आप सब कुछ अपने कंट्रोल में रख सकते हो, कर सकते हो। आप जो मैनिफेस्ट करोगे वो पूरा होगा। अपनी शक्तियों को समझो, पहचानो, अपने पावर को जानो। ओके, खुद को हल्का मत लो, अंडर एस्टिमेट मत करो कि मुझसे कुछ नहीं होगा, मुझसे सब कुछ बुरा ही होगा, मेरी ज़िंदगी में सब कुछ बुरा ही होगा, ये नहीं सोचना है। ओके, और ना ही आपको अपने मैनिफेस्टेशन पर या लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर कोई भी डाउट्स रखने हैं। अगर ये करोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर शिव शक्ति का कार्ड आया है अब बॉटम ऑफ द डेक, जो कि बताता है कि इस सिचुएशन में आपको खुद को बैलेंस में रखना है। हो सकता है कि आप चाहते भी हों आपकी ज़िंदगी में बैलेंस हमेशा रहे, तो बैलेंस आपको मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा मेंटेन करने की भी ज़रूरत है। थोड़ा मेडिटेशन करें और बेहतर होगा कि अपने रूट चक्रा पर काम करें, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड्स आए हैं वो कहीं ना कहीं मुझे बताते हैं कि थोड़ा सा इनसिक्योर सा फील कर सकते हैं, डर लग सकता है, कॉन्फिडेंस की थोड़ी सी कमी लग सकती है, बहुत नहीं, थोड़े टाइम के लिए। बट वही है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर आप मेडिटेशन करते हैं, रूट चक्रा पर अगर फोकस करते हैं तो, ठीक है। तो अब चलिए देखते हैं यूनिवर्स और क्या आपको बताना चाहती है, क्या मिलने वाला है आपको next month. Good news, okay, तो आपको मिलने वाली है बहुत ही अच्छी सी न्यूज़, कंप्लीशन, जो कि मैंने कहा ही आपसे कि एक साइकिल आपका एंड हो ही जाएगा, डिवाइन टाइमिंग है, यानी कि एक साइकिल एंड हो गया। एंड यहाँ पर है प्रे, तो प्रे करें, कंप्लीशन होने वाला है, गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है। और यहाँ पर है गिफ्ट, तो यूनिवर्स की तरफ से मिलेगा आपको गिफ्ट। अब यहाँ से भी देख लेते हैं कि यहाँ से आपके लिए क्या आता है। मैं ले रही हूँ ये दो चिट, ओके, मुझे नहीं पता है कि यहाँ से क्या आएगा। चलिए ये तीन निकल रहे हैं तो मैं तीन ही ले लेती हूँ। न्यू बिगनिंग, ओके, तो नई शुरुआत होने वाली है, बेशक होने वाली है, क्योंकि एक साइकिल कंप्लीट होगा तो एक नई शुरुआत होगी, नया साइकिल शुरू होगा जो कि काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर है वेल्थ, तो आपको वेल्थ मिलने वाली है। मैंने कहा ही था कि ढेर सारा पैसा कहीं से आ सकता है। गुड न्यूज़ फिर से आ गया है आपके लिए। सो, आपको मिलने वाली है प्यारी प्यारी सी खबर, आ, इसके लिए तैयार हो जाए। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस चैनल को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो अब मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जो आते हैं Water Sign में। Let's see क्या आता है, यूनिवर्स आपको क्या कहना चाहती हैं, एंजल्स आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या गिफ्ट्स हैं आपके लिए, क्या मैसेजेस हैं, क्या गाइडेंस है। Okay, Knight of Wands, the Sun, very nice, Empress, किस्मत चमक गई, हाई प्रीस्टेस, अरे वाह। कम्युनिकेशन सबसे पहले, उसके बाद अबंडेंस, खुशियाँ एंड पीस, शांति, Page of Swords. Okay, so calls आने वाले हैं, कहीं से भी आ सकते हैं। आप अगर अपने जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे तो वहाँ से, एंड uh, अगर किसी का वेट कर रहे थे तो वहाँ से। एम्प्रेस आज सभी में आई है रीडिंग में। अबंडेंस आने वाली है, खुशियाँ आने वाली हैं। uh, अगर सिंगल हैं तो किसी से मीटिंग होने वाली है, अगर सिंगल नहीं है, किसी का वेट कर रहे थे तो उन, उनके साथ में आपकी मीटिंग होने वाली है। uh, कुछ यहाँ पर ऐसा है ही नहीं जिसके लिए मैं कहूँ कि आपको चिंता करने की ज़रूरत है, बट let's see <laughs> आगे क्या आता है। Nine of Wands, Ten of Swords, Magician, Eight of Wands, very nice, Two of Cups. तो किसी से मीटिंग होगी भाई, कंग्रेचुलेशंस। कोई मिलने, अगर सिंगल है तो कोई मिल जाएगा, और अगर सिंगल नहीं है तो भाई किसी से मीटिंग होने वाली है। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी मुझे यहाँ पर बताती है कि हो सकता है किसी आ, क्योंकि Water Sign है आपका तो काफ़ी अच्छे मैनिफेस्टर हो आप। अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि आप बहुत अच्छे मैनिफेस्टर हो, आप कुछ भी मैनिफेस्ट करोगे वो होगा। तो हो सकता है कि कुछ आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, कुछ प्रार्थनाएं आप कर रहे थे जो कि पूरी नहीं हो रही थी और जिसकी वजह से आप थोड़े से पेन में थे और आपको लग रहा था कि आखिर यूनिवर्स क्या चाहती है, प्रभु क्या चाहते हैं, समझ नहीं आ रहा। सो, उस पर आपका कंट्रोल आ जाएगा, आपको समझ आ जाएगा कि जो विशेज़ आपकी पूरी नहीं हुई उनके पूरे ना होने का कारण क्या था। कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको प्रोटेक्ट कर रही थी। एंड uh, ये भी लग रहा है मुझे कि बहुत से लोगों की वो विश पूरी हो जाएगी। एंड सी, जिन लोगों की ये विश पूरी नहीं होती है उनके लिए कुछ बहुत ही ज़्यादा, उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा वेट कर रहा है। जैसे आपने सपोज़ कुछ भी ईश्वर से मांगा है, वो चीज़ आपको नहीं मिली एंड उसकी वजह से आप दुखी थे, तो यूनिवर्स आपको बताना चाहती हैं कि इससे भी कहीं ज़्यादा बेहतर मुझे देना है, इसलिए मैंने वो नहीं दिया। ओके, ये वो बता रही हैं। और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि जो आप चाहते हैं वो आपका काम पूरा होने वाला है। कॉल यहाँ पर बार बार मुझे लग रहा है कॉल या मैसेज, कॉल या मैसेज, मीटिंग भी हो सकती है, ठीक है, जो कि नेक्स्ट मंथ होगा। ये करियर को लेकर भी हो सकता है कि किसी के साथ में पार्टनरशिप हो, कोई नया जॉब आपको मिले जहाँ पर पहले से ज़्यादा आपको सैलरी मिले, ठीक है, जो कि आप सोचते थे कि इतनी नहीं चाहिए मुझे ज़्यादा चाहिए, तो वो आपको मिलेगी। आपके काम का, आपके काम के लिए आपको अवार्ड मिलेगा एंड प्रमोशन हो सकता है। और अगर रिलेशनशिप की बात करें, पर्सनल लाइफ की बात करें, तो वहाँ पर भी आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिलने वाली हैं। बट थोड़ा सा आप डरे हुए से रह सकते हैं। आपको ये लगेगा कि इतनी सारी खुशियाँ जो आ रही हैं छप्पर फाड़ के, ये क्यों आ रही हैं, क्या सारी चली जाने वाली हैं, या फिर ऐसा हो जाता है ना जब लगातार खुशियाँ मिलती हैं तो हमें खोने का डर होता है। जब हमारे पास होती नहीं है खुशियाँ तो फिर कोई बात ही नहीं। <laughs> थोड़ा ज़्यादा जब अच्छा हो जाता है ना तो भी हमारा सुकून चला जाता है। तो वो चीज़ मैं फील कर पा रही हूँ कि हो सकता है नेक्स्ट मंथ आपके साथ में हो। यहाँ पर है टेन ऑफ कप्स। सो काफ़ी सारे लोगों का रियूनियन है, रिकंसिलिएशन है, शादी है। Queen of swords, okay, magician फिर से आ गया है, फोर ऑफ कप्स। काफ़ी सारे प्रपोजल्स आने वाले हैं गाइज आपके लिए, ओके। एंड यहाँ पर है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, जो कि कार्ड होता है विक्ट्री का। काफ़ी सारे प्रपोजल्स आने वाले हैं, जो भी आपने मैनिफेस्ट किया था और कहीं ना कहीं आपने ये आशा छोड़ दी थी कि आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होगी, वो अचानक से पूरी हो जाएगी। और वो नहीं, कई सारी, मतलब जो भी आपने मैनिफेस्टेशन करे होंगे जिन जिन चीज़ों को लेकर, वो अचानक से पूरे होंगे और आपको समझ नहीं आएगा कि किसको रखना है, किसको क्या करना है, कहाँ पर कैसे जगह बनानी है, कुछ ऐसा होगा, ठीक है। एंड uh, एक अच्छा लाइफ पार्टनर आपको मिलेगा। अगर आप पहले से इनको जानते हैं तो उनके साथ में एंगेजमेंट या शादी की बात हो सकती है, शादी हो सकती है। एंड क्वीन ऑफ सोर्ड्स की ये जो एनर्जी है यहाँ पर, ये मुझे बताती है कि कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं और आप अब अपनी रखने वाले हो, ठीक है। अपनी रखने का मतलब मैं बोल रही हूँ कि ये नहीं कि हमेशा दूसरों की सुनना। अब आप कहोगे कि ठीक है, अब मैं कंडीशन रख रही हूँ या रख रहा हूँ, अब मेरी बात मानी जाए, ओके। आपकी पैट होने वाली है, धाकड़ वाली एनर्जी, <laughs> ओके। ये होने वाला है नेक्स्ट मंथ। Let's see और क्या आता है आपके लिए।
Very nice reading. Garden and the gate, man holding a heart, envy, patience, walking away. Okay, so कहीं ना कहीं I feel, uh, यहाँ पर है फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स। ओके, सो ये जो एनर्जी है मुझे बताती है कि कुछ ऐसा होगा नेक्स्ट मंथ, जैसे कि मैंने कहा ही कि आपकी विशेष पूरी हो जाएंगे, आप थोड़े से असंतुष्ट हो जाओगे इस बात को लेकर। सी जैसे यहाँ पर ये एनवी का कार्ड है, ये कार्ड पहले भी I think air sign में आया था या Earth Sign में आया था, नो आइडिया। वहां पर भी सेम एनर्जी दे रहा था और यहाँ पर भी दे रहा है। एनवी से मुझे यहाँ पर लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हो जाओगे, जैसे आपकी ये विशेष पूरी हो गई, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर ऐसा बदलाव आएगा कि आप कहोगे कि ठीक है ये विश पूरी हो गई, डर रहेगा आपके अंदर कि ये खो ना जाए, बट एम्बिशियस हो जाओगे कि मुझे और चाहिए और चाहिए और चाहिए, तो उसकी वजह से थोड़े से असंतुष्ट रहोगे आप। ओके, एंड ऑप्शंस आपको इतने मिलने वाले हैं कि आप डिसाइड करोगे कि आपको किसके साथ रहना है किसके साथ नहीं। थोड़े से आलसी हो सकते हो, घर से बाहर जाने का हो सकता है आपका मन ना करे, एंड, uh, आपको थोड़ा आराम करने, uh, का मन करे क्योंकि वर्कलोड बहुत हो जाएगा। मुझे ऐसे लग रहा है कि काफ़ी सारी चीज़ें आपके सिर पर आने वाली हैं, तो उसकी वजह से आपको लगेगा। एंड एक चीज़ और आपको लगेगी, एक, uh, तरीके का रियलाइजेशन होगा कि धैर्य रखना, सक्सेस uh, की चाबी है। ओके, ये चीज़ आपको फील होगी। आपको लगेगा कि जो चीज़ें आपको लग रहा था कि आपको नहीं मिलेगा, अ, नहीं मिलेंगी, साल भर हो गया है, दो साल हो गए हैं, अब, अब तो वेट करने का फ़ायदा ही नहीं, और कहीं ना कहीं जिनसे आप मूव ऑन करने का सोच रहे थे, अचानक से वो जब सारी ही चीज़ें, सारी ही विशेष आपकी पूरी होंगी तो आपको ये समझ आएगा कि यूनिवर्स आपको ये लेसन देना चाहती थी कि अगर आप मुझसे कुछ मांगते हो तो मैं देती हूँ, धैर्य रखने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं जब दूंगी तो डिवाइन टाइमिंग पर दूंगी, उस टाइमिंग पर दूंगी जबकि ये खुशियाँ आपके पास परमानेंटली बनी रहें, ना कि टेम्प्रेरी हैं कि आई और चली गई। ये लेसन आपको मिलेगा next month. Okay, and of course उन चीज़ों से वॉक अवे कर जाओगे जो आपके लिए अच्छे नहीं हैं, टॉक्सिक हैं। ठीक है, ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई पड़ी है आपके लिए। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या मैसेजेस हैं, क्या यूनिवर्स आपको देना चाहती है। यहाँ पर ये जो कार्ड है <laughs> ये भी मुझे नेगेटिव एनर्जी नहीं दे रहा। ओके, सोल्यूशन आपको मिलेगा आपकी प्रॉब्लम का। नेक्स्ट यहाँ पर है मैसेजेस। ओके, मैंने कहा ही था कॉल या मैसेजेस आप, मैसेजेस आपको मिलने वाले हैं किसी से। प्रपोजल्स, मैंने कहा था ना ढेर सारे प्रपोजल्स आपको मिलेंगे। एंड सी यहाँ पर है ट्रू लव, ट्रू लव आपको मिल जाएगा। और जो आपके लिए कनेक्शंस अच्छे नहीं हैं, टॉक्सिक हैं, तो उनको आप छोड़ दोगे। यहाँ से भी हम देख लेते हैं, इतनी स्ट्रेंथ आपको मिल जाएगी कि आप अपने लिए सही डिसीजन ले पाओगे नेक्स्ट मंथ।
ओके, ये क्या आ गया? Listen to your heart. Okay, तो ये मैसेज यूनिवर्स की तरफ से ही है, बट uh, इसमें मैंने रखा नहीं था, बट आपके लिए आ गया है तो आप देख लीजिएगा। लिसन टू योर हार्ट, आपको अपने दिल की सुननी है, बट इसको मैं नहीं ले रही, मैं एक और लूँगी क्योंकि मैं गिफ्ट्स देख रही थी। देखिए ऐसे हो जाता है समटाइम्स। <laughs> यूनिवर्स आपको ये मैसेज दे रही है, अपने दिल की सुनो। कन्फेशन, तो हो सकता है काफ़ी सारे लोग ऐसे हों जो आपको प्रपोजल लिखा ही है, प्रपोज कर दें, तो यहाँ पर यूनिवर्स कह रही है कि अपने दिल की सुनना बेटा। Okay, meeting, okay meeting, call, messages, ये होगा ही नेक्स्ट मंथ आपका। एंड अबंडेंस आने वाली है आपकी लाइफ में। बाबा की तरफ से मैसेज देख लेते हैं आपके लिए क्या आने वाला है, क्या बाबा आपको बताना चाहते हैं। बाबा वन मैसेज, कार्मिक क्लींजिंग। तो बाबा कह रहे हैं कि भाई देखिए अभी तक जो हो रहा था कार्मिक क्लींजिंग हो रही थी आपकी, इसीलिए इतना टाइम लग रहा था। And see divine timing. <laughs> So काफ़ी अच्छा समय है, इसको एंजॉय करें, ग्रेटिट्यूड फील करें और यूनिवर्स को थैंक्स बोलें। सो ये थी आपकी रीडिंग गाइज, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को, शेयर करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो अब मैं कार्ड्स देखने वाली हूँ उन लोगों के लिए जो कि आते हैं Earth Sign में, Capricorn, Virgo, Taurus. देखते हैं भाई आपके लिए क्या गुड न्यूज़ है, एंजल्स की तरफ से क्या गिफ्ट्स आपको मिलने वाले हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या मैसेजेस हैं, क्या गाइडेंस है। Let's see. Okay, eight of swords, ten of pentacles, queen of cups, two of swords, okay, the empress, king of swords, the devil, four of pentacles, and यहाँ पर है seven of swords. Okay, so guys, देखिए यहाँ पर अगर मैं कार्ड्स देखूँ तो सिर्फ मुझे टेन परसेंट लोगों के लिए ये लग रहा है कि करियर में कुछ हैं चेंजेस। बाकियों के लिए जिनकी अगर मैं पर्सनल लाइफ की बात करूँ तो वहाँ से मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं। ओके, अब ये आप लोग कमेंट ना करना कि आपने करियर के बारे में नहीं बताया, आप सिर्फ पर्सनल लाइफ के बारे में बताते हो। नहीं, मैं करियर पर भी वीडियो बनाती हूँ, आप देखिएगा प्लेलिस्ट में जाकर आपको दिख जाएंगी। टाइमलेस है, आप कभी भी देख सकते हो। लेकिन बात ये हो जाती है, अब जैसे यहाँ पर जो कार्ड्स दिख रहे हैं मुझे करियर को लेकर नहीं दिख रहे, यूनिवर्स की तरफ से जो मैसेजेस आए हैं वो पर्सनल लाइफ को लेकर आए हैं। तो अगर आपके पर्सनल लाइफ में इश्यूज हैं तो आप ये वाला आज का रीडिंग देखें, वरना मैं फिर से रीडिंग डालूंगी तो वो आप देख लेना।
करियर के लिए अगर मैं कहूँ तो हाँ, अबंडेंस है और टेन ऑफ पेंटिकल्स है। इसका मतलब है कि कोई ऐसा जॉब आपको मिलने वाला है जिस जिसके लिए आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, आप ड्रीम्स देख रहे थे। आ, हो सकता है इस जगह आप पहले भी जॉब करते हो और वहाँ से फिर आप निकल गए एंड फिर आपने सोचा कि वापस से आपको जाना है, लेकिन आपको मौका नहीं मिल रहा था, ठीक है। तो वहाँ पर आपके जाने के चांसेस हैं, ये मुझे दिखा। पर्सनल लाइफ की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एनर्जी कुछ इस तरीके से है कि भाई किसी का आप वेट कर रहे हो, ये तो मुझे दिख गया, ओके। और जिसका भी आप वेट कर रहे हो उनके साथ में कनेक्शन आपका ऐसा है कि कभी तो आपको बहुत अच्छा लगता है, कभी आपको बहुत बुरा लगता है। कभी तो लगता है कि हाँ स्वर्ग है और फिर लगता है कि नर्क है। मतलब प्यार भी बहुत है और फिर कभी-कभी गुस्सा भी बहुत आ जाता है। और उसका रीज़न ये है कि जिनके लिए आप वेट कर रहे हो वो काफ़ी ज़्यादा कोल्ड हैं, मैनिपुलेटिव हैं, मैनिपुलेट करते हैं, बात नहीं करते हैं, मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करते होंगे, हर्ट कर देते हो, कर देते होंगे, ऐसा शो करते होंगे कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कहाँ हो कैसे हो, लेकिन आप उन्हें अनकंडीशनली प्यार किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, ये सोच कर कि एक ना एक दिन तो ये आएंगे, आपसे बात करेंगे, कभी तो दिल की बात आपको बताएंगे, क्योंकि आपका दिल ये कहता है, आपकी इंट्यूशन ये कहती है कि ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, बट ये आपको बोलते नहीं हैं। कहीं ना कहीं आ, ये भी मैं देख पा रही हूँ कि आपके घर में भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं इस बात को लेकर कि आपकी शादी कब हो, एंड uh, आपके लिए रिश्ते भी आते होंगे। और कुछ लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि हो सकता है इन्हीं का रिश्ता आपके लिए आया हो, आपकी पहले बातचीत होती रही हो, लेकिन जब शादी की बात आई डिसीजन लेने की, ठीक है, ऐसा लगता है कि शायद आपकी फैमिली की तरफ से ही इनके साथ में आपको मिलवाया गया हो, सब कुछ ठीक था और इन्होंने आपसे कहा हो कि चलो थोड़ा टाइम एक दूसरे के साथ में स्पेंड करते हैं, then शादी का सोचेंगे। सो, आपने तो डिसाइड कर लिया कि ठीक है आपको इनके साथ में शादी करनी है, लेकिन इन्होंने डिसीजन नहीं लिया और इन्होंने अटका दिया। तो जो सिनेरियो आपसे रेजोनेट करे आप वो ले लो, ठीक है। ऐसी सिचुएशन में हैं आप लोग। सो, यहाँ पर आ, अगर मैं ये देखूं कि एंजल्स की तरफ से आपको क्या ब्लेसिंग्स मिल रही हैं, यूनिवर्स आपको क्या मैसेजेस देना चाहती है, तो यूनिवर्स आपसे कहना चाहती है कि खुद की अबंडेंस पर काम करें। जो अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है, यानी कि जो प्रपोजल्स आपको मिल रहे हैं, आ, आपके करियर को देखते हुए, आपके पैशन को देखते हुए, तो उन उस पर फोकस करते हुए अपनी अबंडेंस पर काम करो, ना कि किसी का वेट करो। जिसको आना है वो आएगा, ठीक है। ये मैसेज है आपके लिए। एंड यहाँ पर अगर मैं गिफ्ट्स की बात करूँ तो सीधी सी बात है, यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड है, देन टेन ऑफ पेंटिकल्स है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं देखो अबंडेंट तो मुझे आप वैसे भी दिख रहे हो, लेकिन हाँ और अबंडेंस आने वाली है, ठीक है, ये मैं देख पा रही हूँ। कुछ तो आप ऐसा करोगे जिसकी वजह से आपका नाम होगा और लोग आपको बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे किसी भी काम के लिए। नो आइडिया क्या काम करेंगे आप, बट कुछ तो है। एंड uh, यहाँ पर जो लोग हैं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ तो हमारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो शायद खुद ही ये रीडिंग्स वगैरह करते हों, ऐसा लगता है, या हीलर हो सकते हैं, क्योंकि उनको काफ़ी अच्छे से जानकारी है इन सारी चीज़ों की, मतलब ये कनेक्शन क्या होता है या हीलिंग क्या होती है या सारी चीज़ें क्या हैं, या फिर हो सकता है आप देखते देखते इतना जान चुके हो, लेकिन मैं ये देख पा रही हूँ कि नॉलेज आपको अच्छी है इन सारी चीज़ों की। फिर से देखिए डेविल आ गया है। सो कोई तो ऐसा कनेक्शन है जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करने वाले हो एंड uh, एक खिंचाव सा महसूस करोगे, और शायद ये पुराना भी हो सकता है कनेक्शन या फिर नया कनेक्शन आपको मिल सकता है जिसके साथ में ऐसा आप फील करो, ठीक है। सो, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ओवर थिंक आप करेंगे एंड I feel कि काफ़ी सारे लोगों का हो सकता है कि इनके साथ में कोई पार्टनरशिप हो, ठीक है, और आप इनसे जुड़ें, उससे पैसा तो आपको बहुत मिलेगा, अबंडेंस बहुत मिलने वाली है, लेकिन रिलेशनशिप को लेकर हो सकता है कि थोड़े से इश्यूज हो जाएं, ठीक है। ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फाइव ऑफ कप्स एंड यहाँ पर है two of wands. Yes, decision को लेकर Air Sign में भी आया था और यहाँ पर भी आया, आया है। स्ट्रेंथ का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक। तो ये जो कार्ड है बताता है कि जो भी है आपको मजबूती बनाकर रखना है। यूनिवर्स की तरफ से जो मैसेज है वो मैं आपको दे देती हूँ, ठीक है। यूनिवर्स की तरफ से मैसेज ये है कि सिचुएशन कैसी भी हो, आपको अपने उसूल नहीं छोड़ने हैं, नहीं तोड़ने हैं। अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को आप सबसे पहले ऊपर रखेंगे और आपको पता होना चाहिए कि आपकी, आपका महत्व क्या है, ठीक है, आपकी वैल्यू क्या है। किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, चाहे किसी की तरफ कितना ही अट्रैक्शन क्यों ना फील कर रहे हों, बट अपने वैल्यूज़ को नहीं छोड़ना है, नहीं गिराना है, अपने उसूलों को नहीं छोड़ना है किसी भी कीमत पर। मजबूती बनाकर रखो और जो आपको चाहिए वो आपको मिलेगा, ठीक है, उस वक्त मिलेगा जब आपकी डिवाइन टाइमिंग आएगी। सो, यहाँ पर अगर मैं नेम एंड फेम की बात करूँ तो वो आपको मिलने वाला है। रिलेशनशिप को लेकर अगर मैं देखूँ तो ठीक है, लेकिन थोड़ा सा आप ओवर थिंक करने वाले हो, ठीक है। मंथ कुछ ऐसा रहेगा, कुछ या तो आपको ये कोई नया कनेक्शन मिलेगा जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन सा फील करोगे, या फिर कोई है जिसको लेकर आप परेशान रहते हैं, आपको लगता है कि ये डिसीजन लें तो चीज़ें आगे बढ़ें, लेकिन नहीं बढ़ पा रही हैं। तो यहाँ पर आपके लिए मैं ये तो नहीं कहूँगी कि अभी ये कोई डिसीजन लेने वाले हैं या कुछ ऐसा होने वाला है या बहुत बड़ा कुछ शादी वगैरह हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। बट यहाँ पर मैं फील कर पा रही हूँ कि इस कनेक्शन की वजह से नेक्स्ट मंथ कुछ ऐसा होगा कि आप एक अलग सा ही खुद में चेंज महसूस कर पाओगे। हो सकता है आपको अपना लाइफ पर्पस मिल जाए, आपको अपना सोल पर्पस मिल जाए, आ, कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ खुद में महसूस कर पाओगे इस कनेक्शन की वजह से, और बदला हुआ ही रूप आपका लोग देखेंगे, आप खुद भी देखोगे, आपको पता चलेगा कि अरे आप ऐसे थे, इससे पहले तो आपने कभी रियलाइज़ ही नहीं किया, ठीक है।
सो, ये चीज़ मैं फील कर पा रही हूँ यहाँ पर जो नेक्स्ट मंथ आपको मिलने वाली है यूनिवर्स की तरफ से, एंजल्स की तरफ से, एक अलग तरीके की एनर्जी, एक स्ट्रेंथ, एक मजबूती ऐसी जिसमें कि आपको ये फील होगा कि आप अकेले खड़े रहकर सब कुछ कर सकते हैं, you don't need anybody else. Okay, कुछ ऐसा होगा। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या आता है आपके लिए। कहीं ना कहीं आप भारी पड़, पड़ जाओगे अगर आप इनको पहले से जानते हो तो, और अगर ये कोई नए हैं आपकी लाइफ में आने वाले हैं कोई, तो भी मैं कहूँगी कि, कि कहीं ना कहीं आप इनको हैंडल करना सीख जाओगे, ठीक है। आपका जो पुराना अनुभव जो रहा होगा उससे आपने बहुत कुछ सीखा होगा और इस कनेक्शन में भी आप काफ़ी कुछ सीखोगे कि अगर इस तरीके की सिचुएशन आती है तो मुझे कैसे हैंडल करना है। ये काफ़ी कुछ मुझे दिख रहा है यहाँ पर। यस, इंट्यूशन आप अपनी सुनने वाले हो, इंट्यूटिव आप हो ही, वही मैंने कहा था पहले ही, मुझे लग रहा है कि हो सकता है आप रीडर हो या हीलर हो। Women holding a coin, see, एक स्ट्रेंथ, एक स्टेबिलिटी आपको मिलने वाली है, पेशेंस, आपको धैर्य रखना आ जाएगा, आपको ये एक्चुअली समझ आ जाएगा कि कहाँ पर आपको धैर्य रखना है कहाँ पर नहीं, और धैर्य का फल मीठा होता है, ये चीज़ आपको समझ आ जाएगी। हो सकता है इससे पहले आप काफ़ी ज़्यादा ऐसा नेचर हो आपका कि आप बहुत जल्दी परेशान हो जाते हो कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे करके नेक्स्ट मंथ कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा बदलाव होगा कि खुद को भी आप स्टेबल महसूस कर पाओगे, स्टेबिलिटी आएगी भी फाइनेंशियली भी, और अगर मैं इमोशनली कहूँ तो वहाँ पर भी आप खुद को मजबूत सा महसूस करोगे, स्टेबल सा महसूस करोगे एंड खुद को एक अलग ही पावर में पाओगे। जो एम्प्रेस की एनर्जी होती है हम सभी जानते हैं, तो वो एनर्जी आप में आएगी, ठीक है ना। एंड कहीं ना कहीं आप यहाँ पर ये जो कार्ड है एनवी का, ये कार्ड मुझे ऐसी एनर्जी दे रहा है कि कहीं ना कहीं आप खुद को आ, खुद की इच्छाओं के बारे में जान पाओगे कि आपको लाइफ में क्या चाहिए और उसको कैसे अचीव करना है, ठीक है। ये चीज़ें आपको पता चलेंगी नेक्स्ट मंथ। एक तरीके से मैं कहूँ तो आपकी अवेकनिंग होने वाली है। यस, ये वर्ड सही है। सो, देखते हैं यहाँ पर और क्या आता है आपके लिए, यूनिवर्स आपको और क्या देने वाली है, क्या बताने वाली है। बाबा का भी मैसेज देखेंगे। प्रे करें आपसे कहा गया है, एंड अबंडेंस जो कि मैं आपको बता ही रही थी। एंड यहाँ पर और क्या आने वाला है, सोल्यूशन। आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, आप खुद ढूंढ लोगे। ट्विन फ्लेम्स, तो हो सकता है आप अपने ट्विन फ्लेम से मिल जाएं। <laughs> ओके, देख लेते हैं बाबा की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है, बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं कि इस दौरान आपको क्या करना है क्या नहीं।
एंड यहाँ पर भी वही मैसेज आया है जो Air Sign वालों के लिए आया था। एंड यहाँ पर है you are the universe and law of attraction, यानी कि दोनों ही कार्ड्स कहीं ना कहीं सिमिलर हैं। तो ये कार्ड्स बताते हैं कि अगर आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन का अच्छे से नहीं पता है तो जाइए इसके बारे में पता कीजिए। और ऐसा भी हो सकता है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में ही आपको अच्छे से पता चल जाए नेक्स्ट मंथ, और कुछ ऐसा हो जो आपने मैनिफेस्ट किया हो वो पूरा हो जाए, तो उसकी वजह से आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा, एक अलग सी ही एनर्जी आ जाएगी कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ। ओके <laughs> तो ये हो सकता है यूनिवर्स आपको बोल भी रही हैं, बाबा आपको बोल भी रहे हैं कि हाँ यू आर द यूनिवर्स, यानी कि खुद को यूनिवर्स समझो और समझो कि सब कुछ आपके ही हाथों में है, आप जैसा सोचोगे वैसा ही होगा, ठीक है ना। यहाँ से और देख लेते हैं कि आपके लिए क्या आता है। लेट्स सी, मैं यहाँ से दो मैसेजेस देखने वाली थी, लेकिन Air Sign वालों के लिए भाई तीन आ गए थे, तो मैं यहाँ पर भी तीन ही देखूंगी। No discrimination. So let's see, यहाँ पर है किस, तो आपको किस मिलने वाली है, आपके ट्विन फ्लेम से मिल सकती है भाई। गुड न्यूज़, आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली है। एंड यहाँ पर मिलने वाला है आपको क्या, रीयूनियन। ओके, तो आपका रीयूनियन हो सकता है next month. Congratulations guys. So ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hey guys, तो अब मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जो कि आते हैं Fire Sign में, Aries, Leo and Sagittarius. Let's see कि ये जो मई का मंथ है कैसा जाने वाला है आपका, और क्या मैसेजेस हैं यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए, क्या गाइडेंस है, क्या गिफ्ट्स हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं, सब कुछ देखेंगे। लेट्स सी क्या होता है। ओके, सो जजमेंट का कार्ड है, यानी कि डिवाइन टाइमिंग आ गई है आपकी गाइज। अगर आप किसी भी फैसले को लेकर अटके हुए थे तो वो फैसला हो जाएगा मई मंथ में, ठीक है। अगर किसी रिलेशनशिप को लेकर है या कोई केस चल रहा था या फिर करियर को लेकर आप परेशान थे, डिसीजन लेना था आपको कि क्या करना है क्या नहीं करना है, तो उसकी उन सारी ही चीज़ों की डिवाइन टाइमिंग आ गई है। जो आप प्रे कर रहे थे, जो आप मांग रहे थे ईश्वर से, तो ईश्वर अब आपको देने वाले हैं। Eight of swords, ten of pentacles, nine of swords. ये जब मैं शफल कर रही थी तब भी आपको दिखा होगा कार्ड। एंड ओके, बट मैं नहीं ले रही, आना होगा तो आएगा।
Two of swords. I think, uh, मैं देख रही हूँ, uh, मैंने Air Sign का किया, then Earth Sign का किया, then फायर का कर रही हूँ, और सभी में डिसीजन मेकिंग को लेकर ही कार्ड्स आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सभी की डिवाइन टाइमिंग है। ये डिवाइन टाइमिंग किसी को भी लेकर हो सकती है, अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर या प्रोफेशनल लाइफ को लेकर। जो प्रार्थनाएं आप कर रहे थे, जो मैनिफेस्टेशन आपका चल रहा था, तो उसके लिए यूनिवर्स आपको जवाब देने वाली है, क्लोजर मिल जाएगा आपको, ठीक है। ये मैं देख पा रही हूँ। हो सकता है किसी कनेक्शन में आप रहे हों जिसको लेकर आप कंफ्यूज्ड हैं, आप किसी के साथ में रहना चाहते हैं लेकिन शायद वो आपके साथ में नहीं रहना चाहता, या फिर कोई आपके साथ में रहना चाहता है जिसको आप साथ में नहीं रखना चाहते, ठीक है। कुछ भी ऐसा हो सकता है। शादी को लेकर प्रेशर हो सकता है आप पर, एंड uh, अगर शादी को लेकर नहीं है तो हो सकता है करियर को लेकर किसी ना किसी तरीके का प्रेशर ज़रूर है आपके ऊपर। एंड आप खुद को थोड़ा सा स्टक महसूस करते हो, थोड़ा फंसा हुआ सा कि क्या कैसे सब कुछ किया जाए, हैंडल किया जाए। ऐसे लगता है जैसे कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपने की हैं जो आप अपनी फैमिली को बता नहीं सकते, छिपा कर आपने रखा हुआ है, और बट आप बताना चाहते हैं, ठीक है। तो कुछ कुछ तो चीज़ें हैं, कुछ तो ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, ये तो मुझे दिख रहा है। बट जो भी है गाइज, ये मई का जो मंथ है ना, इसमें आपको डिसीजन लेना ही पड़ जाएगा, क्योंकि यूनिवर्स चाहती है और ये आपके लिए अच्छा है। मैं बताऊं तो ये आपके लिए अच्छा है। हो सकता है कुछ जैसे एनर्जी ऑरिकल में स्टॉर्म वार्निंग करके एक कार्ड है, तो हो सकता है वैसा कुछ हो अचानक से जो आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। बट वही है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है हमारे अच्छे के लिए होता है। हो सकता है कुछ चीज़ें हैं जो आपने छिपा कर रखी हैं अपनी फैमिली से, वो सामने आ जाएं, और आपको आप इसलिए छिपा कर रखे थे कि कहीं उसकी वजह से आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं आपके बारे में गलत ना सोचने लग जाएं। बट मैं आपसे कहूँगी कि उसका सामने आना ही ज़रूरी है, uh, वो आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि I think आप ओवर थिंक कर रहे हो। आपकी फैमिली आपको समझ जाएगी, लेकिन शायद किसी डर की वजह से आप बता नहीं पा रहे। ओके, तो जो भी है आप, मैं कहूँगी कि खुद से ही बात कर लो, क्योंकि अगर आप खुद से नहीं करोगे तो कहीं और से पता लगेगा, और क्योंकि वो डिवाइन टाइमिंग है ना, तो यूनिवर्स कहीं से भी पता लगवा देगी। बट अगर मैं देखूं कि यूनिवर्स आपको क्या देने वाली है, तो जस्टिस देने वाली है, ठीक है, क्लोजर देने वाली है, जिसमें भी आप स्टक होंगे उसको लेकर। Page of wands, temperance, सी मैंने कहा था ना कि अगर आपने कुछ हाइड करके रखा है तो आप बता दें। अ, अगर आप खुद किसी को लेकर स्टक हैं कि कोई आप, आप किसी के साथ में रहना चाहते हैं, किसी से कमिटमेंट चाहते हैं, वो आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा, तो वहाँ से आपको जजमेंट, वहाँ से आपको जस्टिस मिलेगा, ठीक है, क्लोजर मिल जाएगा। यूनियन हो सकता है या फिर जो भी है, क्लोजर आपको मिलेगा।
ओके, ताकि आप खुद को हील कर सको, आपको सुकून मिले, ये स्ट्रेस आपका खत्म हो, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेंस का कार्ड आ गया है। तो सीधी सी बात है कि आपको हीलिंग एनर्जी मिलने वाली है, कहीं से भी मिले, या तो उस बंदे या बंदी से जिनसे कि आप, जिनसे बात करने के बाद में आपको लगता है कि आप हील हो रहे हैं, ओके, तो वहाँ से हो सकता है, या फिर कोई और आपको मिल सकता है गाइड करने के लिए। किसी से मैसेज आपको मिलेगा और वो एक मैसेज आपकी लाइफ चेंज कर देगा, ये मैं देख रही हूँ। Seven of wands, the empress, यहाँ पर भी एम्प्रेस का कार्ड है और लगातार आ रहा है, एयर में भी आया, अर्थ में भी आया, फायर में भी आया है। तो सी यहाँ पर I feel the world, हम्म, हो सकता है आपके, आपकी मॉम को लेकर इश्यूज चल रहे हों, आप अपनी मॉम की वजह से कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। हो सकता है आप किसी को पसंद करते हैं, शादी करना चाहते हैं, लेकिन आपकी मॉम नहीं मान रही, या डिस्टेंस है आप दोनों के बीच में, या फिर जिनको आप पसंद करते हैं उनकी मॉम नहीं मान रही, लेकिन जो भी है ये साइकिल कंप्लीट हो जाएगा। आपने जो मेहनत करी है उसका फल आपको मिलेगा। यहाँ पर सेवन ऑफ वॉन्ड्स के ठीक बाद में एम्प्रेस का कार्ड है विथ द वर्ल्ड। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं अबंडेंस जो है वो आपकी लाइफ में आ रही है, एंड, uh, लेकिन ये आएगी ये साइकिल कंप्लीट होने के बाद ही, ठीक है। मई मंथ में कुछ तो होगा, कुछ, कुछ तो ऐसी चीज़ ज़रूर होगी जिसकी वजह से हो सकता है आपको थोड़ी सी टेंशन हो, बट वो सब अच्छे के लिए है। जैसे ही ये साइकिल कंप्लीट होगा, यानी कि ये जो डिस्कशन है ये होगा, थोड़ा सा बहस हो सकता है, बट फिर चीज़ें अचानक से चेंज हो जाएंगी। ये होगा यहाँ पर मई मंथ में। Yes, broken heart, community. I need two more cards. Man holding a heart, yin and yang. Okay, तो ट्रू लव हो सकते हैं आपके। सी, मैं आपसे कह रही थी स्टॉर्म वार्निंग की बात, और यहाँ पर देखो वही कार्ड आ गया। मैं, मैं इसी कार्ड के बारे में बात कर रही थी, ठीक है। सो यहाँ पर <clears throat> हो सकता है आप अपने किसी सोलमेट से डील कर रहे हो, ट्विन फ्लेम से डील कर रहे हो, ओके, और उनकी वजह से हो सकता है ऐसा हो कि वो आपसे हाँ नहीं कह रहे और आपके फैमिली मेम्बर्स आपकी शादी के लिए आपको बार-बार बोल रहे हैं कि शादी करो, कब करोगे, क्या है क्या नहीं। सो यहाँ पर कोई है जो आपकी हेल्प करेगा। मैंने कहा ना कि किसी की तरफ से मैसेज आपको मिलेगा जिससे कि आपकी ज़िंदगी पूरी तरीके से चेंज हो जाएगी। ये जो आप भारी भारी सा फील करते हो, ब्रोकन हार्ट का यहाँ पर कार्ड है, दिल टूटा हुआ सा आपको महसूस होता है कि सभी ने आपको हर्ट ही किया है, आप, आपके बारे में किसी ने नहीं सोचा, तकलीफ दी आपको। सो, इस एनर्जी से आप बाहर निकल जाओगे। ये एक मैसेज किसी से मिलेगा आपको, ये कोई तो है, आपका कोई फ्रेंड है या फिर हो सकता है कोई बन जाए, उसके आने भर की देर है और चीज़ें पूरी तरीके से चेंज हो जाएंगी। बैलेंस बना पाओगे आप अपनी लाइफ में, अपने एनर्जीज के बीच में, ठीक है। यस, ये होने वाला है। अगर आप इनको पहले से जानते हो तो मैंने ये आपको बता दिया। जो नहीं जानते हैं, हो सकता है उनके साथ में ऐसा हो कि शादी के लिए बोला जा रहा हो और उनको लग रहा हो कि उनका परफेक्ट पार्टनर उनको नहीं मिला, कैसे शादी कर लें, तो आपको आपका परफेक्ट पार्टनर मिलने वाला है। ऑलराइट, ये होने वाला है यहाँ पर नेक्स्ट मंथ। तो यूनिवर्स कह रही है कि थोड़ा सा धैर्य रख लो, परेशान मत हो, डिवाइन टाइमिंग आ गई है। अभी तक जो होना था वो होना ज़रूरी था आपके लिए, नहीं होता तो आप उतना ग्रो नहीं कर पाते जितना कि आपने किया है, क्योंकि आप काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं जो मैं देख पा रही हूँ। इतना सब कुछ होने के बाद भी आप अभी तक सब कुछ हैंडल कर रहे हैं, ये इतना आसान नहीं होता। सो यूनिवर्स ने आपको बना दिया है ऐसा। यहाँ पर है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, यस, तो कहीं ना कहीं आप हो सकता है अपने फैमिली के प्रोवाइडर हों और भी कई लोगों की हेल्प आप करते हैं, एक हीलर हैं आप, सभी के बारे में सोचते हैं और इसीलिए शायद ब्रोकन हार्ट का कार्ड आया कि सबके बारे में सोचने के बाद भी आपको कुछ नहीं मिलता सिवाय स्ट्रेस के, और लोग आपको नहीं समझते। बट यहाँ पर यूनिवर्स कह रही है कि इक्वल गिव एंड टेक होगा, अब होगा, अब जस्टिस मिलेगा आपको, ठीक है ना, परेशान ना हो। यहाँ पर है the chariot and then you got queen of swords. Yes, power आपके हाथ में आ जाएगा गाइस, ठीक है। बट I feel कि आप बहुत ज़्यादा खुद को गार्ड करने वाले हो, मतलब आपको ऐसे लगेगा कि बस बहुत हुआ और अब मुझे नहीं सहना है, ठीक है। कुछ कुछ ऐसा होगा, कुछ इस तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन होगा कि आप कहोगे कि मेरी ज़िंदगी को अब मुझे ही हैंडल करना है, मुझे किसी की नहीं सुननी। ऐसा भी हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं दूसरों पर ही डिपेंड रहते हो, अगर यहाँ पर डिसीजन लेने की बात होती हो तो। नेक्स्ट मंथ कुछ ऐसा होगा कि आप में ऐसी स्ट्रेंथ आएगी कि आप सब कुछ, वैसे तो आप अच्छे से हैंडल कर लेते हो, लेकिन कुछ चीज़ों को लेकर I feel हो सकता है आपको ये लगता हो कि कोई बुरा ना मान जाए मेरी ऐसी बात से वैसी बात से, तो वो चीज़ आपके अंदर से निकलेगी। लिमिट से ज़्यादा कुछ भी अच्छा नहीं होता, काइंडनेस भी नहीं, कि आप दूसरों को तो खुश कर रहे हो लेकिन खुद को हर्ट कर रहे हो, तो उस एनर्जी से आप बाहर निकलोगे, एक बैलेंस बना लोगे खुद के अंदर, एंड आप किसी की सुनने नहीं वाले, ये समझ लो, ठीक है। आप किसी की भी नहीं सुनोगे और आपका ये रहेगा कि जो मेरे लिए सही है मैंने वो करना है, एंड खुलकर आप बात करोगे, ठीक है। ये एनर्जी मैं फील कर पा रही हूँ और ये एयर एंड अर्थ में भी था और आपके लिए भी आया है। काफ़ी सारे लोगों की तो यूनियन होने वाली है, ये मुझे दिख रहा है, ठीक है। डिवाइन टाइमिंग आ गई है। मैं कहूँगी डिवाइन टाइमिंग किसी की भी, जिसके लिए भी आप प्रे कर रहे थे उसकी डिवाइन टाइमिंग है।
सो टाइम बहुत अच्छा है, ये तो मैं देख रही हूँ, बट थोड़ा सा खुद का ख्याल रखें, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें। एंड uh, अच्छी है ये एनर्जी खुद को गार्ड करने की, ठीक होती है समटाइम्स, बट वही कहूँगी कि लिमिट से ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है ना। सो, देख लेते हैं और क्या आपको मिलने वाला है यहाँ पर। तो मैंने जो आपको बताया है वो है डिवाइन टाइमिंग, तो आपकी मेहनत का फल, ठीक है। तो नेक्स्ट मंथ आपको क्या मिलेगा? आपकी मेहनत का फल ये मिलेगा आपको। यूनिवर्स आपको वही कह रही है और आपसे ये कह रही है कि बेहतर होगा कि एक बैलेंस बनाकर रखो। स्ट्रिक्ट होना ठीक है जहाँ पर होना है, हर जगह नहीं और बहुत ज़्यादा नहीं। जहाँ पर काइंड रहना है वहाँ पर काइंड रहो, जहाँ पर आपको थोड़ा सा मजबूती से काम लेना है, थोड़ा सा कठोर होना है, वहाँ पर कठोरता दिखानी है, ये ध्यान रखना। दोनों में बैलेंस बनाकर रखना। सी यहाँ पर चैरियट है, यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स एंड यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स, ठीक है। तो जहाँ पर जिस चीज़ की ज़रूरत हो वहाँ पर वो चीज़ अपनी, वो अपना पावर आपको यूज़ करना है। प्रे करें, ठीक है, यूनिवर्स ने कहा है। एंड अप्रूवल आपको मिलेगा, ओके। एंड आपको क्या मिलने वाला है? ट्विन फ्लेम। तो आपको आपका ट्विन फ्लेम मिलने वाला है नेक्स्ट मंथ। ऑलराइट, और देख लेते हैं यहाँ से क्या आता है आपके लिए। चलिए ले लेते हैं। <clears throat> लॉयल फ्रेंड, तो कोई ऐसा वफादार दोस्त आपको मिलने वाला है जो आपकी हेल्प करेगा। एंड हेल्थ, मैंने कहा ही था। सो, अगर हेल्थ को लेकर इश्यूज हैं तो आपको अच्छी हेल्थ मिलने वाली है। एंड यहाँ पर मैं ये भी कहूँगी कि अपनी हेल्थ का ख्याल रखना है। मैरिज, हम्म, मैरिज को लेकर इश्यूज चल रहे हैं तो नेक्स्ट मंथ पॉसिबल है कि फिक्स हो जाए आपकी शादी। एंड uh, या तो कोई नया मिलेगा या फिर आप जिनका वेट कर रहे हैं वो आपको मिलेंगे। जैसे कि मैंने कहा कि डिवाइन टाइमिंग आ गई है, किसी तरीके का क्लोजर आपको मिलेगा, तो इसके लिए तैयार रहें। बाबा की तरफ से देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेज है, बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं। कर्मा, हम्म, तो यहाँ पर बाबा कह रहे हैं कि जो भी हो रहा है वो एक तरीके से आप कार्मिक क्लींजिंग ले लो, ठीक है, कोई पनिशमेंट नहीं है। ये जो हम कर्म करते हैं उनका फल हमें मिलता है। तो हो सकता है कि इस जन्म में नहीं, आप बहुत अच्छे रहे हैं, लेकिन पास्ट लाइफ कर्मा हो सकते हैं जिसकी वजह से आप थोड़ा सा अभी फेस कर रहे हो। बट याद रहे कि बाबा कभी आपके साथ गलत नहीं करेंगे। ये क्लींजिंग होगी और उसके बाद आपको अच्छा ही मिलेगा जो भी मिलेगा। वो वाउज एंड प्रोमिसेस का जो कार्ड है ये बताता है कि अगर आपने कोई मन्नतें वगैरह मांगी हैं तो उनको पूरा करना ना भूलें।
उनकी वजह से थोड़ा हेल्थ को लेकर इश्यूज होंगे और हो सकता है आपकी मैरिज को लेकर इश्यूज हों। पर जो भी है नेक्स्ट मंथ आपको क्लोजर मिल जाएगा एंड आपकी हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी, एक अच्छा दोस्त भी आपको मिलेगा, आपका ट्विन फ्लेम भी आपको मिलेगा, मैरिज के भी चांसेस हैं। सो काफ़ी कुछ अच्छा है, बट ये कुछ चीज़ें हैं जिनका ख्याल आपको रखना है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस चैनल को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.